सरुकार और जल्दी ही रावन को देहन की तैयारियां कर रहे हैं वो जी मरीजी मैं आपको बता दू कि वाविया मैदान जोकी लखनौ का थिहासिक मैदान है इस डिजिटल यूग में आप देख सकते हैं कि लोग अपने मोबाइल फोन को निकाल कर और इसे खल को कहने में लगए हूं कि आप देख सकते हैं कैमे में एक्स्क्लूजिव पर जहां रावंद हैं जहां लखनौ का सबसे लंबा और सबसे बड़ा रावंद का पुतला महच कुछी सकेंड में अंदर धू धू कर जाएगा और कहीं ना कहीं देखा जाते हैं जो बुराई है उस पर आई का जीत है और साथी साथ हमारे मर्यादा पुष्टम राम के अगर देखे तो तीरों से रावंद का बद हो चुका है और महच कुछी सेकेंड के अंदर आपके सामने लगभग सौव पिट की जो रावंद के पुतला दिख रहा है ये आग को हवाले हो जाएगा तो आप देख सकते हैं कि रावंद का फुतला जल चुका है और जो यहां का पशासन है कि अथक प्यासों के बाद महच घंटों के अंदर जो खराब मौसर के चलते तो पुतला पानी के हवाले हो गया था वो महच घंटों के अंदर इसे बनाए गया और आप देख सकते हैं कि यहां रावन देहन का जो कारिक्रम है वो तुर रहो चुका है और आप आपको पताना चाहेंगे कि यह वो गाम लिल्या मैदान है जहां पहुजा रसुला के अंदर में फधान मंची मोधी यहां सिरकत किये थे उनके तरकस से निकले तीव से राव के लिए काम किये हैं साथी साथ अगर बात कि लिए इतिहासिक वाग लेला मैदान के अंदर में देश के कई सारे मुख्यमंत्री साथी साथ मंत्री तमाम जो घर्मान है वो सिल्कत कर चुके हैं और अब देख से हैं कि इस गुदाई प्याइप अच्छाई के तेवहार पर लोगों को मैं दिखाना चाहूंगा कि लोगों में कितना उच्छा ते तो लोग जैस्वाम के नारों से यह पूरा जो पांदर में वो गूब उठा है और कहीं ना कहीं देखा जाए तो आज जो घुड़ाई पे अच्छाई का तेवहार है उसको मनादे के लिए कि संख्या में लोग थराब मौसम के वावजूद भी यहां एकत्रित हुए हैं और वहीं अगर बात की जाए तो इस एकिहासिक मैदान की तो अगर जब वांचवित मानश को लिखा गया उसकी बात देश के अंदर ने साथी साथ भारत उप महाधीप जहां सनातन धरम था उ सब्सक्राइब का उनके लिए रावन रामायन का मंचन इसी जगह से शुरू किया गया था साथ साथ देश के भारत उप महाधीप के कई सारे जगों से किया गया था मनीजी आपको बताएंगे आपने देखा प्राइम टीवी के खेमर में एक्स्लूजिव रावन का दहन जे पर्फ था जिसमें बेगनाथ कुमकरर और रामण का आज दहन हुआ आपने पूरी लाइफ फूटेज हमकों को दिखाई तर्शकों को दिखाई और वहाँ पे जो जनता है उनका भी बड़ा उसाह देखने को मिल ला है पीछे से आपके जैश रिराम के नारे में सुनाई द लगा जाए क्योंकि रामण दहन का अजन सभी दोग देख चुके हैं आपको आपको बहुत-बहुत धन्यवाद अजन सभी किये लखनाओ की एशबाग रामण दिला मैदान में रामण दहन का आईजन चला था जिसमें बड़ी संक्या में श्रधालू मौजूद थे और उन्होंने रामण दहन में उपस्तित होकर इस पूरे नाटि मंचन को देखा और रामण का दहन भी देखकर असत पे सत्त की जीत के साक्षी बनें आपको बताता है कि भगवान श्री नाम ने नौ दिनों तक मादुर्गा की आरादना की थी उस आरादना से प्रसंद होके मादुर्गा ने उनको आशिरवाद दिया था कि वो लंका पती रामण पर विजए प्राप्ट करेंगे और आज का दस श्री रामर को बस्का culprak करने के बाद क्योंकि वो ब्रामर थे उसका पश्चाताव भी किया और अपने उस गल्दी चंवा भी मांगी क्योंकि वो रामण को उड़ान मंगते थे रामर बहुती विद्वान था बहुती ती तैजस्वी था सबी गयन चत्रों उसके अधीन भगवान शिव का परम भक्त था रावड महा शक्तिशाली महा प्राक्रमी और आभी भी उनको बहुत इस सम्मान की दिश्ट्री से देखा जाता है भगवान श्री राम रावड का दहन करने के बाद अवद्या वापस आये जहां पर उन्हें ने भवे स्वागत वहां की जंता मना जाता है यह पूरी राम लीला का मंचन आप देख पा रहे थे एश्बाग राम लीला मैदान से उजे दर्श्मी के पावन परव पे आपने रावड देहन का यह सुंदिर प्रस्तुत्ति देखी सभी भारत वास्यों सभी देश्वासियों को दशारा की बहुत-पहुत शुख कामना और दिपावली की बहुत-बहुत शुख कामना इसी के साद प्राइम टीवी के सुंद आइम टीवी